हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं जहां बस्पा ने बाबा साब के हम नाम के सारे सियासी दाव चला है तो बीजेपी ने सरकारी शाशनादेश जारी किया है और साफ कह दिया है बाबा साब हर सरकारी दफ्तर की दिवार पर नजर आएंगे अपने अपने अमबेड कर अपने अपने वोर्ट कहीं नाम के सियासत कहीं निशांगी अमबेड कर पर बीजेपी बस्पा वे खीचता भलेही किसी महापुरुष के विचारों से सियासी दनों को दूर दूर तक सरोकार ना हूँ लेकिन उसके नाम को भुनाना सियासत को अच्छे से आता है। प्रतीकों की सियासत का तो अब जैसे चलन चल पड़ा है। जिस महापुरुष के ज्यादा अनुयाई दिखें उसी को ही अपना लो और उसी के सहरे सियासी विसात दिछा लो। बाबसाय भीम्राव अम्बेटकर इसी खीशतान में फसे हैं। जहां पसपा अम्बेटकर पर एक आधिकार जताती हैं तो बीजेपी ने भी उन्हें अपनाने में कोई कोर कसा नहीं छोड़ी। अम्बेटकर के नाम के बिना पसपा कोई काम नहीं करती तो अधर बीजेपी भी बाबा साहब को भुनाने में दलित बोटों के दौर में मायवती ने नया दाओं चल दिया और बाबा साहिब के हम नाम कारिकरता को राजिसभा उम्मीदवार बना दिया। भीम राओ अम्बेटकर होंगे बसपा के राजिसभा उम्मीदवार। दलितों को खुश करने के लिए नाम परदा। भरे ही भीम राओं अम्बेटकर ने नामांकर भी कर दिया। जाने की कोशिश की तो बीजेपी ने तस्वीर के सहारे दाउं चल दिया। योगी सरकार ने सभी सरकारी दफ्तरों में बाबा साहिब भीम राओं अम्बेटकर की तस्वीर लगाना अनिवार कर दिया। और इसके लिए शासनादेश भी जारी कर दिया। उत्सर प्रदेश विधान सभा, विधान परिशाद, सचीवाले समेथ, राज सरकार के अंतरगात आने वाले तमाम कार्यालयों, निगमों, परिशदों, शैक्ष्रिक संस्थानों और विद्यालयों के लिए जारी किया गया। इसके शासनादेश में प्रदेश सरकार ने सूचना एवं जन्संपर्ख विभाग को प्रतेग कारालय को डॉक्टर भीम्राव रामजी अंबेटकर का चित्र उपलब्द करवाने के जिम्वितारी सोंपी है। नजर आएगी। यानि साफ है तरीका कोई भी हो महापुरुषों के सहारे सियासत साध्र में कोई पीछ नहीं है। अब तो हाल ये हो गया कि एक दूसरे से छीनने के लिए हाथ पैर मारे जा रहे हैं ताकि इनको आदर्श मारने वालों को लुपाया जा सके।